सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी पाठमाला पाठ दो, चिड़िया और हाथी की कहानी पढ़ेंगे। क्या एक नन्ही चिड़िया और हाथी में दोस्ती हो सकती है? बच्चों, दोस्ती में कोई छोटा बड़ा नहीं होता। दोस्त मुसीबत के समय एक दूसरे की मदद किस प्रकार करते हैं, आओ पढ़ें। जंगल में बरगद का एक पेड़ था। पेड़ पर एक नन्ही चिड़िया घोंसला बनाकर रहती थी। एक दिन वह पेड़ की डाली पर बैठी गा रही थी। उसने सामने से एक हाथी को आते देखा। हाथी अपनी सूंड से पेड़ों की टहनियाँ तोड़ रहा था। यह देखकर नन्ही चिड़िया डर गई। वह तेज़ी से उड़कर हाथी के पास गई। चिड़िया बोली, हाथी दादा, बरगद के पेड़ की डालियाँ मत तोड़ना। पेड़ पर मेरा घोंसला है। घोंसला टूट जाएगा तो हम कहाँ रहेंगे? हाथी हंसा और बोला, तुम नन्ही सी चिड़िया हो और मुझे सीख दे रही हो? चिड़िया बोली, छोटी हूँ तो क्या हुआ? तुम मेरी बात मान लोगे तो मैं तुमसे दोस्ती कर लूँगी। हाथी फिर हंसा और बोला अच्छा तो तुम मुझसे दोस्ती करना चाहती हो? ठीक है, मैं बरगद के पेड़ के पास नहीं जाऊँगा। तुम्हारा घोंसला नहीं टूटेगा। यह कहकर हाथी दूसरे रास्ते से चला गया। एक दिन जंगल में बड़े ज़ोर की आंधी आई। धूल मिट्टी के साथ उड़कर एक नन्हा सा कंकड़ हाथी की आँख में चला गया। हाथी परेशान होकर चिंघाड़ने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर नन्ही चिड़िया उड़कर हाथी के पास गई। उसने पूछा, क्या हुआ हाथी दादा? हाथी बोला, मेरी आँख में कंकड़ घुस गया है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। तुम घबराओ मत, मैं अभी कंकड़ निकाल देती हूँ, चिड़िया ने कहा। चिड़िया ने अपनी सुई जैसी चोंच से आँख में घुसे कंकड़ को पकड़ लिया और बाहर निकाल दिया। हाथी को थोड़ा आराम मिला। चिड़िया बोली, अभी यहीं रुको, मैं दवा लेकर आती हूँ। चिड़िया मधुमक्खियों के छत्ते के पास गई। वह रानी मधुमक्खी से बोली, मधुमक्खी रानी, मेरे दोस्त हाथी की आँख में डालने के लिए कुछ बूंद शहद दे दो। मधुमक्खी ने कहा हाँ हाँ शहद ले जाओ।
चिड़िया शहद लेकर हाथी के पास आई। उसने हाथी की आँख में शहद की बूंदें टपका दी। हाथी को बहुत आराम मिला। हाथी बोला, धन्यवाद छोटी चिड़िया, तुम सचमुच मेरी दोस्त हो। तो देखा बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि दोस्ती में कोई भी छोटा बड़ा नहीं होता। सच्चा दोस्त ही मुसीबत के समय एक दूसरे की मदद करता है। धन्यवाद।